Okay ji, I think you are back. और अब इस लेक्चर के अंदर जो चीज़ें हम देखने वाले हैं that is that those are related, I would say those are related to the plotting in Plotly. और तकरीबन कोई मैं 10 से 15 किस्म के आपको डिफरेंट किस्म के प्लॉट्स इस लेक्चर में बनाना सिखाऊंगा। बड़े हैंडी शैंडी हैं और यकीन माने मैं आपको एक छोटे से डेटा सेट पे बना के सिखाऊंगा and then you can develop those plots on other data set. कुछ एरर्स मैं प्लॉट्स के अंदर जानबूझ के छोड़ूंगा क्योंकि ये नोटबुक मैं अपलोड करने वाला हूँ। You have to resolve those error. इससे क्या होगा, आपको काम करने का भी मज़ा आएगा। और जितने भी प्लॉट आज हम एक डेटा सेट पे बनाएंगे, you have to, uh, actually replicate those plots on other data set. तो टाइम ज़ाया किए बगैर स्टार्ट करते हैं। यहाँ पे ये स्क्रीन आपके सामने शो हो रही है। मैं यहाँ पे एक नई फाइल बनाता हूँ जिसका नाम मैं रखता हूँ zero two underscore plotly fifteen plots dot I P Y N B. Jupyter notebook की फाइल है, सेकंड फाइल हमारी। यहाँ से मैं कर्नल साहब सेलेक्ट कर लेता हूँ और यहाँ पे मैं बनाता हूँ लेट्स में, या मैं इसको कह देता हूँ 15 plots in Plotly. इससे ज़्यादा भी बनेंगे but I am just writing down के 15 प्लॉट्स हैं। सबसे पहला काम आपने करना होता है जब भी आप Plotly के ऊपर काम करते हैं, इंपोर्ट लाइब्रेरीज। जो मेरा पहले भी शुरू से आपको बताने का अंदाज़ है वो यही है, पांडास, नमपाई, मैटप्लॉटलिब, सीबॉर्न, आप ये सारी की सारी लाइब्रेरीज को इंपोर्ट किया करें स्टार्ट में ही। ये कोई इतनी मेमोरी नहीं लेती है आपकी, ठीक है। तो आपने यूज़ तो इन्हें करना ही होता है, तो बेहतर होता है आप इन्हें इंपोर्ट कर लें। तो मैंने ये, ये वाली लाइब्रेरीज जो हैं इन्हें इंपोर्ट यहाँ से कर लिया है, ठीक है। तो ये 5 लाइब्रेरीज मेरे पास इंपोर्ट हो चुकी हैं और ये ग्रीन टिक आ गया। अब नेक्स्ट जो प्लॉट है वन बाय वन हम करके देखेंगे, लेकिन उससे भी पहले हम यहाँ पे क्या करते हैं, इंपोर्ट डेटा सेट। तो डेटा सेट जिस पे हम काम करने वाले हैं that is S N S dot load data set, एक प्रैक्टिकल डेटा सेट है जो अभी मैंने आपको आयरस का डेटा सेट बताया था। ये वही डेटा सेट है जो कुछ इस तरीके से नज़र आता है। इसके टोटल इतने कॉलम है जनाब, 1 2 3 4 5 कॉलम है। स्पीशीज़ का कॉलम इसका कैटेगोरिकल वेरिएबल है, बाकी सारे के सारे इसके जो वेरिएबल्स हैं वो क्या हैं, वो हैं न्यूमेरिक वेरिएबल, ठीक है। तो ये छोटा सा डेटा सेट है, अगर आप इसको चेक करें तो मैं यहाँ पे डी एफ डॉट इन्फो अगर लगाऊं, this data looks like this, पाँच, एक सौ पचास इसकी टोटल रोज हैं, ठीक है, और 5 कॉलम है। तो सिंपली हम इस data पे काम करने वाले हैं। मैं इसको हेड तक ही रखता हूँ, इन्फो बाद में ले आते हैं यहाँ पे। तो ये कुछ इस तरीके से data दिखता है। अब हम जो पहला प्लॉट इस पे ऊपर बनाने वाले हैं that is a scatter plot, जो पहले भी हमने बनाया था, but now we are going to make into like this 1 point scatter plot. पहला जो प्लॉट है स्कैटर प्लॉट है। स्कैटर प्लॉट को बनाने के लिए आप क्या करते हैं आपको पता है, फिग अंडरस्कोर वन या फिग वन इसे मैं कह देता हूँ, हमारा पहला plot. P x dot scatter, simply आपने स्कैटर लिखना है, यहाँ पे डी एफ लिख देना है, एक्स इज इक्वल टू एक variable, Y is equal to आपका दूसरा वेरिएबल। तो हमारे पास हमें नाम याद नहीं है, तो अक्सर औकात हम क्या करते हैं, मैं क्या करता हूँ बेसिकली, मैं यहाँ पे डी एफ डॉट कॉलम्स करके ना सारे कॉलम्स के नाम जो हैं अपने पास ले आता हूँ, something like this. तो ये मेरे पास नाम आ गए। अब किसी को भी उठाना हो मैं यहीं से कॉपी करता हूँ, कॉपी एक्स के आगे पेस्ट, कॉपी वाई के आगे paste, and here you go. आपका पूरे का पूरा प्लॉट जो एग्जीक्यूट, एग्जीक्यूट हो जाता है। And now you can say fig one dot show, आप इस तरीके से इसको शो कर लेंगे। मैंने फिग वन क्यों बोला है आपको भी पता है कि हमारे पास जो डेटा सेट है वो कुछ इस तरीके से होता है। तो ये हमने कर लिया जी, पहला फिगर हमारे पास जो है वो बन के आ गया। But still we have to do something which is, यहाँ पे हमें इसको कलर भी देना है बेस्ड ऑन द स्पीशीज, ठीक है। और मैं यहाँ पे स्पीशीज जो है खुद से टाइप कर देता हूँ एंड हेयर यू गो। हमारे पास हर स्पीशी की सेपल की लेंथ और सेपल की विड्थ, सेपल होती है पत्तियाँ जो होती हैं, ठीक है, पेटल्स पत्तियाँ होती हैं, सेपल उसका दूसरा हिस्सा होता है। तो सेटोसा जो है हमारे पास वर्सिकुलर और वर्जिनिका, ये तीन किस्म की हमारे पास पत्तियाँ हैं। हम इन तीनों को बारी बारी यहाँ पे देख सकते हैं। And then we can also actually zoom in, zoom out and many other things we can do, but on the other side we can actually do a plot like this. अब इसको सेव भी हमने करना है, सेव द प्लॉट। प्लॉट को सेव करने के लिए हम क्या करते हैं, आपको भी पता है एच टी एम एल में करना है तो कुछ इस तरीके से, लेकिन we will write down into image, और इमेज के अंदर करने के लिए आप सिंपली उसका नाम लिखते हैं, फिर आप क्या करते हैं स्केल दे देते हैं। स्केल इज इक्वल टू मैं थ्री कर देता हूँ और इसको मैंने सेव करना है dot out dot forward slash output forward slash, इसको मैं कह देता हूँ figure one P N G scale three. तो ये मेरे पास figure one P N G scale three जो है वो उस एक फोल्डर के अंदर सेव हो जाएगी which I have already created, and here you go figure one P N G, ये यहाँ पे आ गई, ठीक है। तो ये हमारे पास फिगर वन आ गई। अब अगली फिगर के ऊपर चलते हैं, that is our line plot. तो second one is two dot line plot. Line plot के लिए हम क्या करते हैं, लाइन प्लॉट के लिए मैं हमेशा वही काम दोबारा करेंगे। मैं इसको बोलूँगा, यहाँ पे हम लिखते हैं fig two is equal to P x dot line, और हम इसको फिर वही चीज़ एक्स और वाई पे सेपल एंड पेटल दे देंगे, कलर ये दे देंगे, फिग टू डॉट शो कर देंगे, and then the plot looks like this. अब आपको लग रहा होगा कि ये प्लॉट बड़ा ही कोई क्या उसे कहते हैं, लाइनें वाइनें बज गई हैं इसके अंदर। तो इसका बेहतरीन तरीका ये होता है कि आप क्या करें, अपने डेटा सेट को सॉर्ट कर लें। अब मैं यहाँ पे सबसे पहले करूँगा सॉर्ट द data, कि छोटे से बड़े की तरफ जाए। तो मैं इसको डी एफ अंडरस्कोर लाइन का डेटा सेट एक नया वाला बना लूँगा, जिससे मैं क्या करूँगा डी एफ डॉट सॉर्ट, और मैं वैल्यूज़ की बेस पे सॉर्ट करूँगा और बाय सेपल लेंथ, यानी कि एक कॉलम जो है जो सेपल लेंथ है इसकी बेस पे सॉर्ट करूँगा। जो सबसे छोटा होगा पॉइंट वो यहाँ पे आ जाएगा, सबसे बड़ा यहाँ पे आ जाएगा। और ये हमारे पास डी एफ अंडरस्कोर लाइन एक नया डेटा सेट बन जाएगा। मैं पिछले वालों को नहीं, नए वाले को कह रहा हूँ। और वही डेटा सेट हम यहाँ पे पेस्ट करेंगे and then We have a line chart like this. तो अब हमारे पास ट्रेंड आ रहा है, क्यों? क्योंकि छोटे से बड़े की तरफ सेपल लेंथ हमारी मूव कर गई है, और ज़ाहिर बात है जैसे सेपल लेंथ मूव की है वैसे हमारे पास सेपल विड्थ जो है वो भी हमारे पास मूव कर रही है, यानी कि छोटा जो है वो बड़े के साथ लिंक कर रहा है। तो पहले हमारे पास जो थी वो गटमिट सी हुई पड़ी थी हर चीज़ की, पहले कौन सा पॉइंट आना है, सेकंड कौन सा, लेकिन अब हमें पता है कि सॉर्टेड वैल्यू हैं, यानी कि असेंडिंग ऑर्डर के अंदर नीचे से ऊपर वैल्यूज़ हमारी जो हैं वो मूव कर रही हैं। सॉर्ट का पता चल गया जी आपको, होपफुली आपको समझ आ गई होगी कि सॉर्ट क्या है। ओके, अब सॉर्ट हमारे पास आ गया, ये प्लॉट बन गया हमारे पास। अब आहिस्ता आहिस्ता आगे मूव करते हैं एंड पहले प्लॉट हम बना लें, फिर इंशाल्लाह आई विल टेल यू कि किस तरीके से कौन सा लेबल जो है वो ऐड करना है और कौन से लेबल्स को किस तरीके से हमने मूव करना है। जैसे मैंने आपको पहले भी बताया था, हम इसको सेव करेंगे और अगेन वही चीज़ है, सेव द प्लॉट करके हम, अ, बेसिकली यहाँ पे figure two dot P N G scale three कर लेंगे। तो मैं क्योंकि गिटहब को पायलट यूज़ कर रहा हूँ, ये ऑटोमेटिकली सेव हो गई है। तीसरा हमारे पास है बार प्लॉट, तो मैं बड़ी जल्दी जल्दी आगे मूव करूँगा। बार प्लॉट, और बार प्लॉट के अंदर हम देखेंगे कि किस तरीके से हम एक बार प्लॉट बनाते हैं। और बेसिकली बार प्लॉट से पहले आपको पता होगा, जैसे मैंने पहले भी बताया, मैं पहले आपको एक सादा बार प्लॉट बना के दिखाता हूँ, फिर उस पर बात करते हैं कि क्यों आपने मीन्स वगैरह लेने होते हैं। बार, और इसके अंदर हम डी एफ के अंदर एक्स पे सेपल लेंथ, वाई पे sepal width and then colour species अगर करते हैं, जो बेसिकली एक्स पे हम करेंगे that should be species instead of colour के अंदर। तो ये गिटहब को पायलट मुझे थोड़ा सा गलत मशवरा दे रहा है, I know that कि ये गलत है। तो स्पीशीज़ और इस तरीके से हम करेंगे फिग थ्री डॉट शो कर देते हैं यहाँ से, ठीक है। ये देखें, ये हमारे पास बार प्लॉट बन गया। लेकिन अगर आप गौर करें हर पॉइंट हमारे पास यहाँ पे सेपरेट चीज़ दे रहा है, और बार प्लॉट ऐसा नहीं होता। बार प्लॉट के अंदर आपके पास यहाँ पे हर एक चीज़ जो है वो मीन के अंदर आती है, यानी कि आपको एवरेज देखनी होती है। यहाँ पे एवरेज जो है वो डिसाइड करती है कि आपका प्लॉट कैसा नज़र आ रहा है। तो हमें क्या करना है, अब इस बार प्लॉट को भी data को सेट करना है। तो हम इसको डी एफ अंडरस्कोर, बल्कि इसको मैं कहता हूँ group values based on means, वो हम करेंगे। तो इसको डी एफ अंडरस्कोर बार कह देता हूँ, जो हमारा data है उसको बार कर देंगे, और इसको D F dot group by कर देंगे हम स्पीशीज़ की बेस पे dot means and then reset index कर देंगे, ठीक है। तो हमारे पास जो data होगा वो स्पीशीज़ की बेस पे बार प्लॉट के अंदर सेव हो जाएगा। और अगर मैं इसको यहाँ पे सेपरेट कोड चंक के अंदर पेस्ट करूं तो आपको मैं data भी दिखा देता हूँ, डी एफ डॉट हेड करके कि अब ये data कैसा दिखेगा, डी एफ अंडरस्कोर बार वाला। लुक, अब आपके पास जो data है वो तीन चीज़ों में ही है, सेटोसा, वर्सिकुलर और वर्जीनिका, इससे ज़्यादा नहीं है इसकी वैल्यूज़, और हर किसी की एवरेज यहाँ पे आ गई है, ये हर किसी की एवरेज है, ठीक है। तो हमने स्पीशी वाइज हर चीज़ की एवरेज काउंट कर ली है। So now if we plot this thing D F underscore bar, तो हमारा ये वाला data प्लॉट हो रहा है, ठीक है। हियर यू गो। जैसा हम सीबॉर्न के अंदर जब प्लॉटिंग करते थे तो हमारे पास ये ऑटोमेटिकली एवरेज और स्टैंडर्ड एरर्स आ जाती थी। मैं आपको वो भी दिखाता हूँ। जब हम सीबॉर्न के अंदर करते थे तो हमें ये करने की ज़रूरत नहीं थी। I will show you, seaborn does not need to make mean groups. वहाँ पे ग्रुप बनाने की ज़रूरत नहीं थी, आप S N S dot bar plot करते थे, डी एफ कॉमा एक्स पे इज इक्वल टू आप स्पीशीज़ कर देते थे और वाई इज इक्वल टू आप कोई भी कर देते थे, सेपल लेंथ, सेपल विड्थ, कुछ भी। तो आपके पास बार प्लॉट का मीन ऑटोमेटिकली आ जाता था और ऊपर स्टैंडर्ड आर एरर बार भी लग जाती थी, ठीक है। तो ये चीज़ जो है अब हमारे पास ये खुद से हमें करनी पड़ी है। हमने मीन लगा दिया, स्टैंडर्ड एरर भी हम लगा सकते हैं, but we didn't do that. तो ये मीन है, मीन नहीं लगाते थे तो हमारे पास डिफरेंट किस्म का बार बन रहे थे। So that's the difference between, uh, between, uh, Plotly and आपका जो है वो सीबॉर्न। फिर इसके बाद हम अगला जो प्लॉट बनाएंगे that is violin plot, uh, sorry box plot. Box plot, box plot कैसे बनाना है, सिंपली फिग फोर और इसको इक्वल टू मैं रखता हूँ, मैंने पीछे वाला सेव नहीं किया, I think so, yes not. तो ये हमारे पास फिगर थ्री सेव हो गई। बॉक्स प्लॉट फिगर फोर है हमारे पास, तो पी एक्स डॉट बॉक्स, और सिंपली आप इसी तरीके से करके डी एफ देंगे, स्पीशीज़ और सेपल विड्थ देंगे तो आपका बॉक्स प्लॉट बन जाएगा। Fig four dot show and here you go. मैं इसको सेव द प्लॉट भी यहीं पे कर लेता हूँ ताकि मेरे पास जो कोड है इसका पूरे का पूरा वो कुछ इस तरीके से सेव हो जाए। एंड हियर यू गो, ये आपका बॉक्स प्लॉट है। अगर आप गौर करें तो यहाँ पे आपको बॉक्स प्लॉट के ऊपर आप क्लिक की सिर्फ लेके जाते हैं माउस, आपको हर एक चीज़ मिल जाती है। कौन कौन सी, ज़रा गौर कीजिएगा। आपको सेटोसा का मीडियन जहाँ पे है वो पता चल रहा है, ये मीडियन है। आपको उसका क्यू वन पता चल रहा है, क्यू थ्री पता चल रहा है। अगर आप गौर करें आपको सेटोसा का लोअर फेंस पता चल रही है, ये वाली लोअर है, ये अपर है, और आपको सेटोसा की मिनिमम वैल्यू पता चल रही है। Sometimes this is also an outlier, ठीक है। तो बॉक्स प्लॉट से आपको ये पता चल रहा है कि ये मिनिमम वैल्यू और बाकी चीज़ें ये आ गई हैं, ठीक है। अगर आप चाहें इसको और खूबसूरत बनाना, you can also do that by using colour is equal to species.
तो ये आपको डिफरेंट किस्म का प्लॉट यहाँ पे शो कर देता है। आप सेतोसा को बंद कर दें यहाँ से, सिर्फ वर्जिनिका को शो कर लें और ये आपकी सारी की सारी वैल्यूज़ आ गई उसकी। मीडियन भी इसमें आ रहा है, क्यू वन भी आ रहा है, क्यू थ्री भी आ रहा है, आई क्यू आर रेंज भी आप यहीं से निकाल सकते हैं और आप इंटरेक्टिव प्लॉट का पूरा यहाँ पे अंदाज़ा जो है वो, अ, उसको सेव करके इसको अपने, अ, काम के लिए यूज़ कर सकते हैं। तो ये हमारे पास था बार प्लॉट। इसी को हम वायलन प्लॉट भी बना सकते हैं। सिंपली वायलन प्लॉट के लिए आपको फिग जो है वो ये बेसिकली फाइव है is equal to P X dot violin और डी एफ स्पीशीज लेबल, और वही मैंने सारा कोड दोबारा लिख दिया, fig five dot show and then save the plot भी यहाँ पे कर देते हैं सिंपली। और गिटहब कोपायलट का ये फ़ायदा, ये पिछले ट्रेंड्स को देखते हुए मुझे ऑटोमेटिकली कोड प्रेडिक्ट करना स्टार्ट करेगा अब, ठीक है। And here you go, this is violin, ठीक है। ये वायलन प्लॉट है, अगर आप गौर करें ये इतना ज़्यादा इंटरेक्टिव है कि आपको हर जगह पे बता रहा है कि कौन सी वैल्यू है, किस किस्म की है, के डी ई उसका बता रहा है कि कितना फैलाव है कितना नहीं है। के डी ई का मतलब होता है कि ये कितना फैलाव है वायलन का, ठीक है, यहाँ से यहाँ तक कितना फैलाव है। अगर आप चेक करें सतोसा आ रहा है, फिर सतोसा की अपर फेंस जा रही है, ठीक है, और हर वैल्यू यहाँ पे मैं इंटरेक्टिवली चेक कर सकता हूँ। स्पेसिफिकली ये जो इस तरीके से एक आधी वैल्यू आ जाती है, these might be an outlier. Same यहाँ पे है, सेम यहाँ पे है। आप इनको बंद कर सकते हैं, चला सकते हैं अपनी मर्जी से, जो भी आपने वायलन शो करना है वो आप कर सकते हैं। इसके अलावा I think so there is another way out there कि आप बॉक्स इज इक्वल टू अगर आप ट्रू करें तो आपके पास इसके अंदर बॉक्स प्लॉट इसी के अंदर आ जाएगा, like this. And in this way you can actually identify कि आपका जो आउटलायर है वो कहाँ पे है। अगर आप गौर करें तो इसी के अंदर आपको बॉक्स भी नज़र आ रहा है, ठीक है। So this is how you can create violin plot. अब आगे चलते हैं हिस्टोग्राम की तरफ, जो हमारा प्लॉट नंबर सिक्स है। तो मैं यहाँ पे हिस्टोग्राम लिखता हूँ, हिस्टोग्राम, और ये data visualization के अंदर मैंने बड़ी डिटेल में बताया कि कौन सा प्लॉट कब और कैसे बनना है। तो जो लोग आज नए हैं उनको नहीं पता लग रहा कि कौन सा प्लॉट कब बनना है, please do look into the previous lectures, जिसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, सही है। सो हम बात करते हैं हिस्टोग्राम की, which is our six number plot. Histogram के अंदर जो हम चीज़ देखते हैं that is very simple. Again fig six is equal to P X dot hist histogram, sorry, और आप हिस्टोग्राम बनाते हैं एक कॉलम का, ठीक है, और उसको कलर स्पीशीज़ की बेस पे चेक भी कर सकते हैं। फॉर एग्जांपल अगर मैं कलर्स का कॉलम यहाँ से निकाल देता हूँ, नाउ यू विल सी कि फिग सिक्स जो है हमारे पास डॉट शो हमारे पास कुछ इस तरीके से नज़र आती है। तो ये एक हिस्टोग्राम है, ठीक है। हिस्टोग्राम क्या होता है कि आपका data किस तरीके से डिस्ट्रीब्यूटेड है। मेरे ख्याल से इसके अंदर अगर हम K D E is equal to true करते हैं, No, not working here. ये एस एन एस के अंदर चलता है कि आप के डी ई प्लॉट भी यहाँ से बना सकते हैं बाय द वे। तो ये हमारे पास, अ, हिस्टोग्राम है। अगर मैं चाहूँ तो इसको कलर्स की बेस पे सेपरेट भी कर सकता हूँ, देखिएगा बूम, तो आपको एक ही कॉलम की डिस्ट्रीब्यूशन तीन डिफरेंट स्पीशीज़ की बेस पे नज़र आ रही है। तो आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि वर्सिकलर, वर्जिनिका, सेटोसा, ये तीन जो वैल्यूज़ हैं हमारी, इन तीनों का क्या लिंक बन रहा है, ठीक है। So this is how you can create an histogram. A histogram, histogram आपको क्या बताता है, data की डिस्ट्रीब्यूशन। आपको यहाँ से इस तरीके से अगर ये बेल शेप बनती है, ये नॉर्मल डिस्ट्रीब्यूटेड data होता है, जो इंशाल्लाह हम आने वाले दिनों में देखने भी वाले हैं। And this is very easy to use. आप सैंपल विड्थ, सैपल विड्थ की बात कर रहे हैं, आप यहाँ पे पेटल लिख दें तो पेटल विड्थ आ जाएगी, ये चेंज हो गया फ़ौरन, तो आपको पता चल जाएगा कि ये बाई मॉडल डिस्ट्रीब्यूशन है, ये सिंगुलर डिस्ट्रीब्यूशन नहीं है, this is different distribution. So you can have an idea कि आपका data किस तरीके से नज़र आ रहा है और how you can actually make sense out of it. तो इसके बारे में हम बड़ी डिटेल में बात करने वाले हैं। मैंने पिछला सेव किया था, this one is figure 6, save the plot, ताकि आपको ये plots भी जो हैं गिटहब रेपोजिटरी के अंदर मिल जाएं। I am, that's why I am doing this thing. Okay जी, नेक्स्ट हमारे पास आता है जी पाई चार्ट नंबर 7 जो हमारे पास है, that is pie chart. Pie chart जो है ये बेसिकली आपको भी पता है कि, अ, जो पाई चार्ट है वो बेसिकली एक गोल दायरा सा हमारे पास बन के आ जाता है, and then we can, uh, actually convert that into a pie. लेकिन उससे पहले आपको मैं बता देता हूँ कि यहाँ पे अगर मैं फिग 7 बनाऊँ इक्वल टू हमारे पास पी एक्स डॉट पाई, ये हमें लिखना होता है यहाँ पे, और हमारे पास जो वैल्यूज़ इसके अंदर देनी होती है that are data frame comma और उसके बाद वैल्यूज़ और फिर नेम्स। अब अगर आप चेक करें नेम्स तो हमारे पास हैं, लेकिन यहाँ पे सेपल विड्थ है, इसकी बजाय हमारे पास काउंट होनी चाहिए, वैल्यू काउंट्स। मतलब ये कि डी एफ के अंदर अगर मैं फॉर एग्जांपल, अ, यहाँ पे स्पीशीज़ लिखता हूँ डॉट वैल्यू काउंट्स, तो मैं ये वाली वैल्यू काउंट जो है ना 50 50 50, इनकी बेस पे पाई चार्ट बना सकता हूँ, ठीक है, काउंट की बेस पे, लेकिन इस बेस पे नहीं बना सकता। फॉर एग्जांपल मैं फिग सेवन डॉट शो करके आपको दिखा देता हूँ कि क्या बनेगा इसकी बेस पे। ये एक पाई चार्ट है। अगर आप गौर करें तो हमारे पास सेपल विड्थ की बेस पे कितना पाई चार्ट बन रहा है स्पीशीज़ का, and that is something like this. इसका मतलब ये है कि जो सेपल विड्थ है वो कौन-कौन सी स्पीशीज़ की बेस पे अपनी वैल्यूज़ को शो कर रही है। फॉर एग्जांपल सेपल विड्थ की एक सौ इकहत्तर इशारिया चार वैल्यूज़ हैं अगर यहाँ पे, यहाँ पे एक सौ अड़तालीस इशारिया सात है, एंड देन यहाँ पे हमारे पास एक सौ अड़तीस इशारिया पाँच है। तो ये सेपल विड्थ हमारे पास आ रही है। But the best way to make a pie chart is something like this. मैं अभी आपको दिखाता हूँ। डी एफ अंडरस्कोर पाई का हम नया डेटा फ्रेम बनाएंगे और ये जो मैंने ऊपर स्पीशीज़ की बेस पे वैल्यू काउंट लिखा है इसको कॉपी करूँगा, यहाँ पे पेस्ट करके अब यहाँ पे रीसेट इंडेक्स करूँगा, जो मैंने पहले भी आपको करके दिखाया है, just to sort it up, ठीक है। और जिस चीज़ का हमने पाई चार्ट बनाना है वो यहाँ पे हम देख लेते हैं कि कौन सा कॉलम है। से फॉर एग्जांपल मैं इसके बाद D F underscore pie dot columns जो हैं वो देना चाहता हूँ, तो मैं एक कॉलम को कह दूंगा स्पीशीज़, दूसरे को काउंट। अब ये मैं क्या कर रहा हूँ मैं भी आपको समझाता हूँ। और इसके बाद नेम्स जो हैं हम कर देंगे स्पीशीज़ और यहाँ पे कर देंगे count, and then we will create a plot जो हमें एरर दे रहा है। लेट मी सी क्या एरर है, is not in the column, count, value count, species. अगर मैं इस इन दोनों को कट करके यहाँ पे लेके आऊँ, okay, D F underscore pie dot head fifty fifty fifty, right, and then D F underscore, okay, मैंने यहाँ पे सिर्फ चेंज नहीं था किया हुआ। जो एरर थी मैं अभी आपको समझाता हूँ क्या एरर थी। यहाँ पे मैंने ऊपर चेंज कर दिया डी एफ डॉट पाई, यहाँ पे डी एफ डॉट पाई नहीं लिखा था, जिसकी वजह से मेरे पास प्लॉट नहीं बना था। And now it's working fine. अगर आप गौर करें टोटल वैल्यूज़ हमारे पास डेढ़ सौ हैं और तीनों में तैंतीस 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 आ रहा है। मतलब ये कि आपको पता है कि फिफ्टी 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 यानी कि तीनों की रेशो सेम है। पूरे data में सेटोसा कितना है, वर्सिकुलर कितना है, वर्जीनिका कितना है, तीनों सेम है। तो इसका मतलब है अगर सौ पे टोटल परसेंटेज है तो उसमें से पचास ये हैं, पचास ये हैं, पचास ये हैं। तो ये एक पाई चार्ट होता है, ठीक है। पाई चार्ट क्या होता है, basically the ratio of values या percentage of values inside the whole data set. तो इसको हम सेव करते हैं। सेव करने के लिए सेम वही चीज़ फिगर सेवन को डॉट राइट इमेज और इसको स्केल थ्री में मैं सेव कर लेता हूँ। एंड then हमारे पास जो नेक्स्ट चीज़ आती है that is three D scatter plot, जो आपने सुना तो बड़ा होगा but now we are going to make that. इसको बोलते हैं एट स्कैटर थ्री डी प्लॉट या थ्री डी स्कैटर प्लॉट। अब थ्री डी प्लॉट आपने पहले कभी बनाया तो प्लीज़ मुझे चैट में ज़रूर बताइएगा, अगर नहीं बनाया। So now we are going to make a three D plot. Simple हमने क्या करना है, fig eight is equal to P X dot scatter three D, ठीक है, ये बना लिया। एक्स, वाई और जी हम तीन वैल्यूज अब दे सकते हैं। एक्स और वाई हमने दिया था तो हमारे पास कुछ स्कैटर प्लॉट, ये मैं पीछे वाला अगर आपको दिखाऊं तो वो कुछ ऐसा बना था, ठीक है। अब जब हम जी देंगे तो थ्री डी प्लॉट बनेगा, यू विल सी दैट। और थ्री डी प्लॉट का मतलब ये कि three dimension, X axis, Y axis and then Z axis, और कलर्स हमने स्पीशीज दे दिया है। मैं अगर इसको फिग एट डॉट शो करूँ तो it's very simple, it will take a little bit of time and this is your three D plot. अब ज़रा गौर कीजिएगा इस थ्री डी प्लॉट के ऊपर।
आपको ये तीन डायमेंशन में पूरे का पूरा प्लॉट जो है वो नज़र आ रहा है। तो होपफुली आपको समझ आ रही होगी कि थ्री डी प्लॉट किस तरीके से काम करता है। And then believe me it's awesome. मैंने बताया था ना आपको कुछ चीज़ें आज आपको दिमाग हिला के रख देंगी। तो अगर आप चेक करें आपको पता चल रहा है कि कौन से क्लोजर पॉइंट्स हैं, कौन से दूर हैं और किस तरीके से तीन एक्सिस जो हैं हमारे, हमारे पास नज़र आ रहे हैं। And this is how you can rotate your plot. और अगर आप गौर करें आपको एक्सिस भी नज़र आ रहे होंगे। यहाँ पे चेक करें, ये पेटल विड्थ का एक्सिस है, ये है सेपल विड्थ का, ये है जनाब आपका सेपल लेंथ का। तो आपके तीन एक्सिस बन गए हैं। आप कहीं से भी इस प्लॉट में घुस के प्लॉट्स के पॉइंट को चेक कर सकते हैं। फॉर एग्जांपल ये कौन सा प्लॉट है, पॉइंट है, तो इसकी तीनों वैल्यूज आ जाएंगी एक्स वाई और जी एक्सिस की, और विर्जिनी का टाइप है वो भी आ जाएगी। अगर आप चाहते हैं कि सिर्फ और सिर्फ ये एक को देखना है तो आप वो भी कर सकते हैं। कंट्रोल प्रेस करके आप स्क्रॉल डाउन करेंगे तो आपके पास ये डेटा आ जाएगा। आप अगर यहाँ पे क्लिक करेंगे तो आप पैन कर सकते हैं डेटा को। पैन का मतलब होता है राइट से लेफ्ट, ऊपर से नीचे भी बाय द वे। ये पैनिंग है, ये आपका पीएनजी में सेव हो जाएगा। ये जूम है, यहाँ से आप जूम कर सकते हैं, किसी भी पॉइंट को सिलेक्ट करके आप जूम कर सकते हैं इस टूल से, ठीक है। एंड देन आपके पास पैनिंग है, फिर ये है जी ऑर्बिटल रोटेशन, आप उस पर क्लिक करके ऑर्बिटल रोटेशन कर सकते हैं। ये जो मैं ऑर्बिटल रोटेशन कर रहा हूँ, आप टर्नेबल रोटेशन कर सकते हैं, मतलब ऊपर से नीचे कि आपकी सारी की सारी टर्नेबल रोटेशन हो जाए। ये जी एक्सिस पे रोटेट हो रही है, ठीक है। एंड देन अगर आप रीसेट कैमरा डिफ़ॉल्ट करेंगे तो ये इस पर क्लिक कर देना आपने। आप इसको लास्ट सेव कैमरा पे भी लेके जा सकते हैं और यहाँ पे क्लिक करके आप plotly के अंदर भी इसे लेके जा सकते हैं। सो थ्री डी प्लॉट ये आपके सामने मौजूद है, बट ये देखें मैं ज-, ये वाला मैं क्या कर रहा हूँ, शिफ्ट दबा रहा हूँ, शिफ्ट से स्क्रॉल डाउन और स्क्रॉल अप करूँगा। सो मेरे पास माउस ज़रा तेज़ है तो मैं ज़रा पंगे शंगे लेता रहता हूँ जब कभी दिल ज़रा बोर बोर हो, तो you can actually press control to zoom in, press shift to rotate on orbitals and press, बल्कि कंट्रोल के बगैर भी जूम इन हो रहा है। So you can do a lot of things, ठीक है। तो आप जो हैं इस तरीके से अपना थ्री डी प्लॉट बना सकते हैं, राइट जी। तो ये थ्री डी स्कैटर प्लॉट है and this is very, I would say important plot, लेकिन ये आपके सिस्टम को स्लो कर देगा अगर आपका सिस्टम जो है वो इतना हैवी नहीं है। तो जहाँ पे आप सेव करना चाहें इसको थ्री डी को आप एच टी एम एल में सेव करेंगे। फॉर एग्जांपल मैं इसको एच टी एम एल में सेव करता हूँ, save the plot in H T M L, और जैसे मैं इसको एच टी एम एल में सेव करूँगा यू विल सी कि फिगर एट जब मेरे पास एच टी एम एल में सेव होगी, I can actually open this figure. For example मैं यहाँ पे फाइल एक्सप्लोरर में जाता हूँ, पांडास टिप्स एंड ट्रिक्स हैं, desktop, here plotly plot outputs, और ये है फिगर 8। तो मेरे पास ये प्लॉट ब्राउज़र के अंदर ओपन होगा, लेकिन ऑन दी अदर साइड ये वाला प्लॉट बेसिकली मेरे पास एच टी एम एल के अंदर सेव हो चुका है, ठीक है। तो ये एच टी एम एल की जो कोड है ये plotly को यूज़ करते हुए मेरे पास सेव है, and you can use this H T M L code to put these plots on your blogs as well. तो जो लोग ब्लॉग राइटिंग करते हैं उनके लिए ये बहुत आसान हो जाएगा। By the way this was a three D plot जो आप यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। अब काफ़ी इसमें जो है हमारे पास डिफरेंट किस्म की इंटरप्रिटेशंस आ सकती हैं। इंटरप्रिटेशन ये है <clears throat> कि अगर आप गौर करें, ये हमारे पास जो ब्लू वाले पॉइंट्स हैं, अगर आप ब्लू वाले पॉइंट्स को गौर करें तो ये सारे के सारे इकट्ठे हुए हैं, लेकिन ये एक ब्लू डिफरेंट घुसा हुआ है किसी और चीज़ के अंदर। अगर मैं इसको जूम आउट करूं तो अगर आप गौर करें तो ये ब्लू पॉइंट थोड़ा सा दूर है। अगर आप रेड को गौर करें तो रेड जो है बिल्कुल फैला हुआ है और ग्रीन के साथ कुछ मिला हुआ है, ठीक है। लेकिन ब्लू जो है वो बेसिकली ग्रीन और रेड से थोड़ा सा दूर है। इसका मतलब ये है कि ग्रीन और रेड आपस में कई ज़्यादा प्रॉपर्टीज़ इनकी सेम है, लेकिन जैसे मैं ब्लू को देखता हूँ या मेरे पास जो पर्पल या ब्लू जो भी कलर आप कह लें, ये वाला जो है स्पीशी का सेतोसा का, ये टोटली डिफरेंट है फ्रॉम अदर्स। लेकिन आप देखें रेड और ग्रीन आपस में फंसे हुए हैं। इसका मतलब ये है बेस्ड ऑन द एक्सिस जो हमने यहाँ पे डिफाइन किया petal width, sepal width and sepal length, इनकी बेस पे हम कह सकते हैं कि setosa is much different than other two. Other two जो हैं वो आपस में मिली हुई हैं। और यही चीज़ अगर आप, अ, Machine Learning के प्रोसेस में देखेंगे तो आपको पता चलेगा कि इन दोनों को प्री प्रोसेस करना मुश्किल है और इसको आसान है। यहाँ पे सिर्फ आउटलायर का मसला है, नथिंग एल्स देन दैट। वो हम, अ, अंदाज़ा लगा सकते हैं using our box plot technique. और अगर मैं बॉक्स प्लॉट पे आपको लेके चलूँ, यहाँ पे आप चेक करें सेतोसा में एक आउटलायर आ रहा था, ये वाला आउटलायर जो 2.3 सेपल विड्थ रखता है। अगर मैं वापस जाऊँ इस पे, तो अगर आप इस पे गौर करें तो ये 2.3 सेपल विड्थ है और मुझे यहीं पे देख के पता चल गया कि ये आउटलायर है। रीज़न वो अपने झुरमुट से थोड़ा सा दूर है, ठीक है। But on the other side आप देख सकते हैं कुछ पॉइंट्स जो हैं वो आपको ये नज़र आ रहे हैं, लाइक दिस वन, ये रेड वाला कि 5.9, 3.2, 1.8 इसकी वैल्यू, ये वर्सिकुलर है, लेकिन सेम एक इसके बहुत ही क्लोज पॉइंट है जो कहता है कि मैं वर्जीनिका हूँ। इसका मतलब है कि इन दोनों को अभी तक पता ही नहीं है कि ये क्या है और ये दोनों प्रॉब्लम कॉज कर सकते हैं। तो ये आप पे डिपेंड करता है कि आपने किस तरीके से इन चीज़ों को मेंटेन करना है और आगे, अ, प्रेजेंट करना है। देन मैं आगे चलता हूँ जी, टाइम को ज़ाया किए बिना एरिया चार्ट की तरफ। एरिया चार्ट हमारे पास फिगर नंबर 9 है, तो इसको मैं 9 कह देता हूँ। और एरिया चार्ट क्या होता है ये मैंने आपको पहले भी बताया था, मैं दोबारा से बता देता हूँ कि आप किसी एक पॉइंट की बेस पे अपना एरिया जो है वो डिसाइड करते हैं। फॉर एग्जांपल मैं D F area is equal to और यहाँ पे D F dot sort values करके हम बाय वन वैल्यू इसको सॉर्ट कर लेते हैं। फॉर एग्जांपल सेपल लेंथ को मैं कर लेता हूँ सॉर्ट, ठीक है। ये क्यों सॉर्ट किया आपको पता है कि जब हम प्लॉट बनाते हैं फिग इसको कह देते हैं नाइन और equal to P X dot area बनाएंगे, डी एफ एरिया, और हम बनाएंगे सेपल लेंथ का, वाई पे बनाएंगे सेपल विड्थ, और फिर हम कलर और स्पीशीज़ जो हैं उनको इस तरीके से शो कर देंगे। ये हमारे पास एरिया चार्ट है। अगर आप गौर करें, अगर मैं ये वाला एरिया चार्ट डी एफ एरिया के बजाय डी एफ पे अकेला बनाता तो ये कुछ इस तरीके से बनता, ठीक है। यहाँ पे अगर आप गौर करें तो ये मेरे पास कुछ इस तरीके से बन रहा होता था, सेपल लेंथ एंड देन मेरे पास सेपल विड्थ। मैंने क्योंकि इसको अंडरस्कोर एरिया पे बनाया है एंड देन वेट, ये हमने पहले ही इसको सॉर्ट किया हुआ है, I think so, yes, sepal width Y पे सेपल लेंथ अगर करें तो ये चेक करें, ये हमारे पास सेपल विड्थ इस तरीके से और सेपल लेंथ इस तरीके से आ रहा है। और अगर आप गौर करें कि एरिया का मतलब ये है कि एक पॉइंट उस एरिया में कितनी जगह घेर रहा है, यानी कि ज़ीरो से फाइव तक कितने हमारे पास पॉइंट्स आ रहे हैं। तो ये बेसिकली डिस्ट्रीब्यूशन प्लस आपका एरिया एक स्पीशी ने कितना घेरा हुआ है वो बता रहा होता है। और आपको मैंने पहले भी बताया कि अगर आप गौर करें कुछ पॉइंट्स ऐसे हैं जो ग्रीन और रेड के मिले हुए हैं और कुछ पॉइंट ऐसे हैं जो सेतोसा के ही सिर्फ हैं, like this one, this point is always coming like this. तो हम इससे अंदाज़ा लगा सकते हैं कि हमारा प्लॉट जो है हमें कुछ डिफ्रेंशिएशन शो कर रहा है, यानी कि ये पूरा झुरमट है ब्लू का या पर्पल का, और यहाँ पे हमारे पास सिर्फ एक पॉइंट है। अगर मैं यहाँ से ये वाला शो करवाऊँ आपको फिर समझ आएगी, लाइक दिस, ठीक है। तो हम अंदाज़ा लगा सकते हैं कि पॉइंट्स क्लोजर कितने हैं और दूर कितने हैं। और यहाँ पे अगर मैं डी एफ अंडरस्कोर एरिया, इसका मतलब है कि इस पर हम सॉर्ट करने को कोई ख़ास फ़र्क नहीं पड़ रहा, सो दैट्स फाइन, क्योंकि ये ज़ीरो से ऑनवर्ड मूव कर रहा है। आई थिंक सो हमने पीछे कहीं इसको सॉर्ट किया। By the way this is area chart जो बहुत कम यूज़ होता है, लेकिन जब होता है ये use then at that moment you will see the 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 power of using area chart. तो फिगर नाइन ये हमारे पास एरिया चार्ट है। एंड देन हम चलते हैं जी फिगर टेन पे, विच इज़ बबल चार्ट। और बबल चार्ट के बाद जो है बहुत क्लास का चार्ट आने वाला है। तो लेट्स सी, पहले बबल चार्ट में जल्दी जल्दी बना देता हूँ और इसको फिग टेन बोलता हूँ, equal to P X dot bubble, sorry ये बबल नहीं होगा, P X dot scatter. Scatter के अंदर हम बबल्स कैसे बनाते हैं, डी एफ कॉमा, अब यहाँ पे आप एक्स वाई और फिर साइज देते हैं, साइज से बबल बनते हैं, जो साइज का कॉलम मैंने पहले आपको बताया था, ठीक है। वैसे आपके पास बबल नहीं बनते, डॉट शो सिंपली ये स्कैटर प्लॉट ही है, लेकिन बबल तब बनता है जब आपके पास किसी साइज की वैल्यू को आप बताते हैं, ठीक है। तो बेसिकली ये सिंपल साइज की वैल्यू जैसे हमने एज और फेयर का बनाया था, तो ये हमारे पास एक बबल चार्ट बन जाता है। Now my favourite chart comes. Favourite chart मेरा जो है वो है जनाब ग्यारह नंबर सन बर्स्ट चार्ट। ये किसने आज तक बनाया है सन बर्स्ट चार्ट?
सनबर्स्ट चार्ट किसने बनाया आज तक? इसको फिग 11 बोलते हैं और बहुत आसान है। P X dot sunburst D F, path हमने बताना होता है, सबसे पहला पाथ, फिर दूसरा, फिर तीसरा, और इस पाथ की बेस पे आप बताते हैं कि कौन-कौन सी वैल्यूज़ पहले आएंगी और कौन सी बाद में आएंगी। मैं आपको छोटी सी मिसाल देता हूँ यहाँ पे, पहले मैं इसको आपको दिखा दूँ एक दफ़ा। Fig eleven dot show, there is something wrong, let me see, values if not the name column in data frame, I see. तो बेसिकली हम एक नया कॉलम बना लेंगे, like not, not like this, sorry, like this. हम एक नया सनबर्स्ट का एक डेटा सेट बनाएंगे जिसके अंदर हम क्या करेंगे, स्पीशीज़ और पेटल विड्थ, ये दो चीज़ें जो हैं इनकी बेस पे इनका जो काउंट है उसको काउंट्स के एक नए इंडेक्स के अंदर ले जाएंगे, ठीक है। तो यहाँ पे मैं लिखता हूँ D F underscore sunburst और पाथ इसका हम बता देंगे species and petal width only, कोई तीन चार नहीं बताने। एंड here you go, देखिएगा आप ये प्लॉट इतना ज़बरदस्त है, जैसे कि मैंने पहले भी आपको बताया कि मेरा फेवरेट प्लॉट है, पता नहीं क्यों, लेकिन I really like this plot. अगर आप चेक कीजिए यहाँ पे ये प्लॉट मेरे पास है, मैं सेतोसा पे क्लिक करूँगा सिर्फ सेतोसा आ जाएगा, ठीक है, और मुझे पता चल जाएगा सेतोसा में पॉइंट टू वैल्यूज़ कितनी हैं। मेरे पास उनतीस ऐसी वैल्यूज़ हैं जो सेतोसा में पॉइंट टू लेबल रखती हैं। पॉइंट थ्री जो हैं वो सेतोसा के अंदर सात वैल्यूज़ हैं, पॉइंट फोर कितनी है सेवन, पॉइंट वन कितनी है पाँच वैल्यूज़ हैं, पॉइंट फाइव जिनकी वैल्यूज़ है पेटल विड्थ थी वो कितनी है। सो मेरे पास सेतोसा आ गया। अगर मैं इस पर क्लिक करके वापस जाता हूँ तो मैं वर्सिकुलर पे सेम चेंज कर ला सकता हूँ। अगर मैं इससे वापस जाता हूँ वर्जीनिका पे तो वर्जीनिका पे सेम चेंज ला सकता हूँ। अगर इससे मैं वापस जाता हूँ तो मेरे पास टोटल एक सन बर्स्ट की फॉर्म में टोटल आइडिया मेरे पास है कि कौन सी वैल्यू कितनी है, और यहीं से मैं सिर्फ होवर करके चेक कर सकता हूँ कि कौन सी वैल्यू कितनी है। ख़ास तौर पे जब आपका कैटेगोरिकल डेटा सेट होता है ना, तब आपको सन बर्स्ट की हायरार्की नज़र आती है। और ये जो हमने यहाँ पे चीज़ लिखी है ये है पेरेंट स्पीशी, फिर आ गया पेटल विड्थ जो हमारे पास चाइल्ड है। तो हमारे पास क्योंकि दो कैटेगरीज हैं, पेरेंट का मतलब ये जो स्टार्ट में आई है, फिर आगे चाइल्ड जो है अगला, फिर उससे अगला, फिर उससे अगला। So this is one of the most important plot. और बनता कैसे है ये आपके सामने, कोई बड़ी साइंस नहीं है इसके अंदर कि जी मैंने पता नहीं कहाँ से कोड उठा के आपको दे दिया, but this is very simple plot. और बिलीव मी, अगर आप अपनी साइंटिफिक प्रेजेंटेशन के अंदर इस तरीके से प्रेजेंट करना स्टार्ट कर देंगे यूजिंग सेतोसा और या इस तरह के plots, then it will be very easier for you. तो मैं इसको save this plot as एच टी एम एल करूँगा ताकि आप इसको देख सकें और इसको इंटरेक्टिवली यूज़ कर सकें। और साथ ही मैं सेव दिस प्लॉट इसको पी एन जी भी करूँगा ताकि मेरे पास ये वाली जो फाइल है पी एन जी के अंदर भी आ जाए आपके पास ख़ास तौर पे, और एच टी एम एल के अंदर भी आ जाए। So this is one of the best plots. इसके बाद हम आगे चलते हैं अपना बारहवां plot which is parallel coordinate plot, one of the best ones again. वही बात ना, जो सबसे बेहतर होते हैं वो लास्ट पे रखे होते हैं। तो बारहवां प्लॉट हमारा है parallel, P A R A double L E L, parallel coordinate plot, parallel coordinates के प्लॉट है ये। इसको मैं फिगर ट्वेल्व कहता हूँ। ये क्यों होता है मैं आपको भी दिखाता हूँ। Fig twelve is equal to P X dot parallel coordinates, और हम इसको सिंपली डी एफ के ऊपर लगाते हैं और स्पीशी आई डी की बेस पे लगा देते हैं, ठीक है। Let's see, just a minute, and then we put labels equal to, इसको थोड़ा सा मैं जूम आउट कर लूँ, स्पीशी आई डी एंड स्पीशीज। अब आपको पता चलेगा कि ये प्लॉट कितना अहम है। Just give me one second, first I need to draw this fig twelve dot show. I knew it, there is something wrong, क्योंकि जो data है मेरे पास ये डिफरेंट है। Just give me one second, यहीं से फिक्स करके देखते हैं। जो मुझे चीज़ लग रही है that is, let's see, spelling का मसला था, नहीं, not only spelling, species. So what could be the problem, let me see. तो राइट क्लिक करते हैं इस पर, को पायलट में जाते हैं, स्टार्ट चैट करते हैं, फॉरवर्ड स्लैश फिक्स इस पर क्लिक करते हैं। होपफुली इट विल फिक्स। हमारे पास पहले ही पड़ा data, हमारा data तो नहीं ख़राब हो गया। डी एफ डॉट हेड, नहीं data तो ठीक है, तो क्या मसला है, लेट मी सी। तो parallel coordinates D F colour is equal to species fig twelve dot show, let's see, okay, Hmm. Just a minute. अक्सर औकात ऐसा हो जाता है। Okay, let's see, I will paste it here. इसको 12 कह देते हैं, 12 चलो जाइए भैया again error. Okay, parallel coordinate plot, this one. Value of color is not the name of a column in data frame. Species, but receive. Oh, okay. Okay. Hopefully now it will work. A number that will be interpreted as color according to the parallel coordinate line color scale list of error. Mm-hmm. I'm just trying to fix this क्योंकि मैं आपको इस प्लॉट को दिखाए बगैर नहीं आगे जाना चाहता, because this is one of the important plots जो आप Machine Learning के अंदर जो है उसे चेक करेंगे। Yes, now it's done. वो असल में कैटेगरिकल टाइप को कोड में लेके आना था, that was the problem. और ये है जी हमारा पैरेलल कोऑर्डिनेट प्लॉट। इसका कोड जो है मैं आपको दे दूंगा, so don't worry about that. और इसको मैं save the plot, in H T M L भी कर देता हूँ और आपको सेम प्लॉट जो है वो मैं save the plot in P N G वो भी करके दे देता हूँ, तो ये आपको मिल जाएंगे दोनों। अच्छा जी, इसका मकसद क्या है मैं आपको पहले वो समझाता हूँ। इसका जो मेन मकसद है ना, that is related to the species आपके पास यहाँ पे हैं और उनको कोड्स के अंदर आपने कन्वर्ट कर दिया, यानी कि एक को मैंने ज़ीरो कोड दे दिया जो हमारी सेतोसा थी, वन दे दिया हमने वर्सिकुलर को और वर्जिनिका को टू दे दिया। So this is how we convert that into coding. ये डी एफ इनकोडिंग यानी कि कैटेगोरिकल इनकोडिंग इसे बोलते हैं, जो आपके कैटेगरी कॉलम को न्यूमेरिक फैक्टर्स या लेबल्स के अंदर कन्वर्ट कर देता है। तो अगर आपके पास तीन स्पीशीज़ हैं, ज़ीरो वन टू, तीन के अंदर कन्वर्ट हो गया। So we usually need these kind of species I D, ठीक है। तो इस वजह से हमारे पास प्रॉब्लम आ रही थी कि स्पीशी आई डी को हम किस तरीके से चेंज कर सकते हैं। दे हमारे पास आ गई जी स्पीशीज़ और ज़ीरो वन एंड टू हमारे पास ये वैल्यू आ गई। अब टू आप चेक करें वन के साथ कहाँ कहाँ पे जोड़ मेल खा रही है। पेटल विड्थ जो है दोनों की यहाँ पे आके सेम हो जाती है, ठीक है। और अगर आप इसी को आगे लेके चलें तो यहाँ पे आके ये भी सेम हो जाती है, लेकिन सेतोसा बिल्कुल सेपरेट रहती है। लेकिन यहाँ पे आके इसके थ्रेड्स जो हैं सेपल विड्थ के वो आपस में सभी के मिल जाते हैं। इसका मतलब ये हुआ कि लास्ट वाले जो sepal width and sepal length है इसकी बेस पे इनको कन्वर्ट करना मुश्किल है based into specific ID. तो हम बता सकते हैं कि तीनों में कोई फ़र्क नहीं है यहाँ पे, but in petal length there is a big difference between this green one and these two, and in petal width there is a big difference between these three, but there are few things which are actually interrelated in this one. तो हम यहाँ पे पता करते हैं कॉमनैलिटीज़ एंड डिफरेंसेस का कि कौन सी चीज़ कितनी कॉमन है और कौन सी चीज़ कितनी एक दूसरे से डिफर कर रही है। And this is how you can create a nice plot, जो भी आपके सामने मैंने आपको दिखाया। And I am very hopeful कि आपको ये प्लॉट जो है बड़ा आसान और ईजी लगा होगा बनाने के लिए। But on the other side अगर आप इसको आहिस्ता आहिस्ता समझना स्टार्ट कर देंगे तो ये वाले प्लॉट जो हैं ये बेसिकली आपको फ्यूचर के अंदर Machine Learning के टास्क के लिए बहुत हेल्पफुल साबित होते हैं। और ये प्लॉट इतना हैवी है, लाइनें दो ही हैं इसके लिए भी, कोडिंग दो लाइनों में ही हो रही है, but on the other side this plot is really nice to make और अपना वो कहते हैं ना एक छाप छोड़ने के लिए डिफरेंट लोगों पे ये बहुत आसान हो जाता है। इससे आगे चलते हैं, जो हमारा थर्टीन नंबर प्लॉट है that is density contour plot, जो plotly के अंदर यूज़ होता है। इसको हम कहेंगे fig thirteen is equal to P X dot density contour. Density contour plot क्या होता है, इसके अंदर आप एक्स और वाई की वैल्यूज़ देते हैं, फिर कलर दे देते हैं, एंड then same वही फॉर्मूले हैं सारे, एक्स वाई और data दे के आपके पास कुछ इस तरीके से प्लॉट बनता है। सेम वही चीज़ पैरेलल कोऑर्डिनेट वाली, लेकिन ये आपको कंटूर्स बना के दे रहा है और आप कंटूर्स की मदद से, प्लॉटिंग की मदद से आउटलायर्स डिफाइन कर सकते हैं। अगर आप चेक करें तो ये वर्सिकुलर का अलग कंटूर बना हुआ है, That means it might be an outlier जो यहाँ पे है, ठीक है। कंटूर का मतलब होता है कि आपकी वैल्यूज़ कहाँ कहाँ पे आ रही हैं, and based on that you can actually show कि आपके कंटूर क्या हैं, ठीक है। एंड देन आप अगर यहाँ पे गौर करें, यहाँ पे ये कंटूर्स डिफरेंट बने। कंटूर्स हैं आपके सर्कल से, जैसे वो दरख्त के ऊपर नहीं सर्कल बने होते, तो वो बेसिकली डिफरेंट चीज़ों को शो कर रहे हैं, तो ये वाले आपके प्लॉटिंग को शो करते हैं। And then you can actually save these plots as well. Save this plot, simply इस प्लॉट को हम सेव करते हैं, फिगर 13 को भी, ये मेरे पास सेव हो गया। अब नेक्स्ट चलते हैं हमारा जो टर्नरी प्लॉट है उसकी तरफ। I know कि नेम्स बड़े मुश्किल हैं, लेकिन आप चेक करें कि data visualization की पावर कितनी है। टर्नरी प्लॉट, और टर्नरी प्लॉट क्या होता है, ये बहुत ही आसान है। ये भी fig 14 is equal to P X dot, हम यहाँ पे स्कैटर टर्नरी इसे बोलते हैं, स्कैटर अंडरस्कोर। अच्छा, स्कैटर प्लॉट के काफ़ी plots हैं यहाँ पे, मैं कुछ ही आपको बता रहा हूँ, आप खुद से भी देख सकते हैं बाकी के टर्नरी प्लॉट क्या होते हैं। तो यहाँ पे मैंने ए बी सी की कुछ वैल्यूज़ दे दी हैं, फिगर 14 इसको बोल दिया, डॉट शो कर दिया, and here you have a ternary plot. और ये प्लॉट बेसिकली क्या करता है, आपकी वैल्यूज़ को एक ट्रायंगल में कन्वर्ट कर देता है। आपने ए बी सी यानी कि तीन कॉर्नर वाले वैल्यूज़ देनी है, मैं कहता हूँ ये तीन वैल्यूज़ हैं ए बी और सी, और इन तीन की बेसिस पे आप कलर्स भी डिफरेंट कर देते हैं। And now you can always see कि किन दो में फ़र्क है, ठीक है। आप इस तरीके से अंदाज़ा लगाते हैं कंपैरिजन का, और ये data visualization के थ्रू कंपैरिजन लगाने का सबसे आसान तरीका होता है। अगर मैं यहाँ पे ले आऊँ इसको, और मैं ट्रायंगल को छोटी बड़ी भी कर सकता हूँ अगर आप चेक करें जूम करके। सो रेड एंड ग्रीन आपस में एक दूसरे के साथ कॉमन है, ये वाला डिफरेंट है, ये एक point totally different, might be an outlier, we have to check. और यहाँ पे हमारे पास कोई भी आउटलायर नहीं है। तो data को प्लॉट करने के लिए ये ए बी सी की वैल्यू दे के आप स्पीशीज़ के कलर भी बता देते हैं, and then you will have this ternary plot. ये टर्नरी प्लॉट बहुत ज़्यादा यूज़ होता है to find an outlier as well, लेकिन यूजुअली लोग इसको अपने data को प्रेजेंट करने के लिए भी शो करते हैं। तो figure 14 is done. Now we have figure 15 which is our polar chart, जिसके बारे में लोगों ने बोला भी कि आप इसके बारे में कुछ और बताएं। पोलर कोऑर्डिनेट प्लॉट भी इसे बोलते हैं, पोलर चार्ट भी बोलते हैं, या रेडार चार्ट भी बोलते हैं। ये बहुत ही पुरानी चार्ट की टाइप है, but we will see D F underscore radar is equal to, हम यहाँ पे डी एफ को ग्रुप बाय कर लेते हैं स्पीशीज़ के मीन पे और रीसेट इंडेक्स कर लेते हैं, and then figure 15 is equal to P X dot line underscore and then हम यहाँ पे कहेंगे पोलर, ठीक है। तो ये लाइन चार्ट होता है लेकिन पोलर होता है। तो हम डी एफ रेडार का डेटा सेट, आर की वैल्यू हमने बताई है क्या रखनी है, थीटा की वैल्यू बताई है क्या रखनी है, और लाइन की क्लोजनेस हमने बताई है कि क्या रखनी है। ये मैं आपको दोनों चीज़ें भी समझाता हूँ कि ये क्या होती हैं। पहले हम प्लॉट देख लें, एंड here you go, ये आपका पोलर कोऑर्डिनेट प्लॉट है, ठीक है, पोलर चार्ट भी इसे बोलते हैं। तो बेसिकली आप यहाँ पे देख के बता सकते हैं कि कोई स्पीशी कितनी एक दूसरे से दूर है, ठीक है। और थीटा की वैल्यू का मतलब ये है कि हमारे पास ये जो स्पीशीज़ हैं तीनों, इन तीनों का डिफरेंस हमें पता चले। एक, दो, तीन पोलर कोऑर्डिनेट्स हमने बनाए हैं, ठीक है। आर की वैल्यू क्या है कि हम सिर्फ सेपल लेंथ की बेस पे बात कर रहे हैं। अगर मैं चाहूँ यहाँ पे पेटल लेंथ की बात करूँ तो आप चेक करेंगे पेटल लेंथ की बेस पे तीनों का डिफरेंस आ गया। अगर मैं आपको पुराने plots में दिखाऊं तो हमारे पास जो फ़र्क आ रहा था वो आ रहा था पेटल लेंथ और पेटल विड्थ में सबसे ज़्यादा फ़र्क था। अगर मैं दोबारा से पेटल विड्थ यहाँ पे लिखूं, petal width, you will see a huge change. Look, triangle का आपस में एंगल भी डिफरेंट है और जो चीज़ें पास पास हैं, फॉर एग्जांपल ये वर्सिकुलर एंड वर्जिनिका, ये आप चेक करें इनका डिस्टेंस ज़्यादा है, सेटोसा और वर्सिकुलर का पास पास है और वर्जिनिका थोड़ी सी दूर है। अगर आप गौर से देखें तो यहाँ पे जब ट्राई एंगल की शेप चेंज हो रही है तो हमारे पास यहाँ पे भी data बता रहा है कि तीनों में फ़र्क है, ठीक है। जो हमारी टू एंड वन है वो एक दूसरे के पास पास है, ये जो एक है ये दोनों से दूर है, ठीक है। And then if we see sepal width and sepal length, we don't see any difference between these three. तो मैं दोबारा से सेपल विड्थ की तरफ जाता हूँ और यहाँ पे देखिएगा ये पेटल की बजाय सेपल विड्थ मैं यहाँ पे लिखता हूँ। लुक, हमारे पास कोई ख़ास डिफरेंस नहीं है, ट्राइंगल बिल्कुल स्मूथ आ रही है। अगर मैं सेपल लेंथ लिखूँ L E N G T H, तब भी हमारे पास कोई ख़ास डिफरेंस नहीं है। जैसे मैं पेटल की तरफ आता हूँ तो हमारे पास डिफरेंट आना स्टार्ट हो जाते हैं। So this is how you can actually check out कि आपका कौन सा data सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, जिसकी वजह से डाइवर्सिटी है, कौन से कॉलम आपने रखने हैं। You can take care of the things like this. और इसको आप भी सेव कर सकते हैं, सेव द प्लॉट, और सिंपली आपके पास ये प्लॉट सेव हो जाएगा। एंड आफ्टर दिस मैं आपको सिर्फ एक बात कहूँगा कि ये कुछ plots थे जो मैंने आपको बताए, और ये 15 plots आप बेसिकली बार बार यूटिलाइज कर सकते हैं अपनी डिफरेंट चीज़ों के लिए। And I would highly recommend कि अगर आप इन पर प्रैक्टिस करें और किसी और डेटा सेट पे ये सारे के सारे प्लॉट बनाएं। कोड्स अभी आपको मिल जाएंगे, मैं अभी इनको अपलोड कर दूंगा अपनी गिटहब की रेपोजिटरी के ऊपर। आपसे रिक्वेस्ट सिर्फ इतनी है कि यार ये जो जितने मैंने प्लॉट बना के दिखाए हैं ना, कम अज़ कम इनको किसी दूसरे डेटा सेट पे ट्राई कीजिएगा। वो टाइटैनिक का भी हो सकता है, वो कोई और डेटा सेट भी हो सकता है, वो टिप्स का एक data है वो हो सकता है, एम्प्टी कार्स का data है। There are many many data sets out there जो सीबॉर्न के अंदर या डिफरेंट लाइब्रेरीज के अंदर है। तो आपसे छोटी सी रिक्वेस्ट ये है, असाइनमेंट बना लिया करें, ठीक है। तो ये प्लॉटिंग जो है होपफुली आपको मज़ा आया होगा। And then see you in the next class, क्योंकि नेक्स्ट क्लास के अंदर हम प्लॉटिंग को और भी अच्छे अंदाज में देखने वाले हैं। plotly जिंदाबाद, codanics जिंदाबाद, and let's see you in our next class. Hopefully आप असाइनमेंट बना रहे होंगे। और एक लास्ट चीज़, अगर आपने वीडियो को लाइक नहीं किया तो प्लीज़ कर दें लाइक, आपका क्या जाता है, शेयर भी कर दें, Subscribe नहीं किया तो वो भी कर दें, नहीं करना कर देना, ओके।